नमस्कार, आप सभी का स्वागत है महिंद्रा के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। मैं राजीव महिंद्रा आपका welcome करता हूं। सभी लोगों का स्वागत है, सत श्री अकाल, राधे राधे। और आज जैसा कि सैटरडे है तो कहते हैं सैटरडे को कुछ तो खास होना चाहिए, तो आज कुछ बैंकिंग टर्म्स दिख रहे होंगे आपको, वो मैं डिस्कस करूंगा, जो हम लोग ने पहले भी क्लास कभी की होगी तो उसको थोड़ा रिवाइज भी कर लेंगे, और साथ में कुछ इंपॉर्टेंट एम सी क्यू भी डिस्कशन होगा एट the last में। तो सबसे पहला काम मैं यही कहता हूँ दोस्तों, एक बार जल्दी से लिंक को कॉपी करो, जहां जहां जिस मीडियम में आप ऐड हो, जहां जहां ऐड हो वहां पे लिंक को शेयर कर दो। यह सेशन बहुत लोगों तक पहुंचना चाहिए, क्योंकि कहने के ही आज का सेशन बहुत ही खास होने वाला है। जितने लोग भी जुड़ चुके हैं उन सभी को भाई गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, राधे राधे। और मेरा स्लोगन क्या है, hashtag selection two thousand twenty one, यानी इस बार हम लोग को एनी how selection लेना है, चाहे कुछ भी हो जाए, क्योंकि अब, अब अगर इस बार नहीं हुआ तो बड़ी दिक्कत है, क्योंकि बहुत सारे ऑप्शन सामने हैं। I B P S सामने है, आर आर बी सामने है, एस बी आई सामने है, इस बार पीछे नहीं हटना है। ओके, तो अगेन सभी को भाई गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, सुप्रभात, सुप्रभात सभी को भाई, गुड मॉर्निंग सभी को गुड मॉर्निंग। ओके, तो चलो स्टार्ट करते हैं। और ये रहा आपका पहला पॉइंट। चलो, the headquarter of Organisation for Economic Cooperation and Development, जिसको शॉर्ट में हम लोग कहते हैं ओ ई सी डी, एज इन आर्थिक सहयोग और विकास संगठन का मुख्यालय कहां पे, मुझे बताओ जरा जल्दी से। यह question State Bank of India में पूछा जा चुका है, याद रखना। तो इसका जो आंसर है दोस्त, वो आंसर है याद रखना फ्रांस की राजधानी पेरिस में। जरा समझते हैं इसके बारे में थोड़ा सा, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको हम लोग कहते क्या है, Organisation for Economic Cooperation and Development, ठीक है, जिसकी स्थापना अड़तालीस में की गई थी।
और ये सिक्सटी वन में रिफॉर्म हुआ इस नाम से। टोटल थर्टी सेवन इसके मेंबर हैं और Joses Angel Gurria, very unique name, Joses Angel Gurria इसके सेक्रेटरी जनरल है। Which organization has constitute a six member committee headed by T N Manoharan on the development of secondary market for corporate loan to come up with recommendation to increase the efficiency of that market and its resolution of stress assets? S B I में पूछा हुआ क्वेश्चन। ऐसी कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिसने अभी हाल ही में सिक्स मेंबर की कमेटी बनाई है, जिसके हेड जो हैं वो टी एन मनोहरन जी हैं, जिनका काम है बेसिकली कि सेकेंडरी मार्केट में जो कॉर्पोरेट लोन लोन लेते हैं उसके रिगार्डिंग। तो याद होगा, ये कॉमन सी बात है, कमेटी बनाएगा कौन, एक ही के पास तो राइट्स है जिसका नाम है रिजर्व bank ऑफ इंडिया। अगर हम आगे चलते हैं नेक्स्ट वन, आप सभी लोग को पता होगा रिजर्व bank ऑफ इंडिया ने दो हज़ार बीस में एक resolution framework Covid nineteen related stress के लिए कमेटी बनाई थी। मुझे बताओ जरा सभी लोग कमेंट बॉक्स में, उस कमेटी के लिए बेटा हेड किसको बनाया गया? तो याद होगा उस कमेटी के जो हेड थे उनका नाम था के वी कामत, जो आई सी आई सी आई bank के चेयरमैन थे पहले, अभी नहीं है। कि हमारी इकॉनमी में जो स्ट्रेस एसेट्स हैं, मतलब बहुत ऐसे लोग हैं जो एन पी ए नहीं दे पा रहे, लोन नहीं दे पा रहे हैं, तो ऐसा तो नहीं इनको लोन की रिक्वायरमेंट है क्या, व्हाटएवर, यानी हमारा जो इकॉनमी याद रखना स्ट्रेस में था, उसकी देखरेख के लिए कमेटी बनी और जिस कमेटी के जो हेड थे उस कमेटी के हेड थे याद रखना के वी कामत जी। आगे चलते हैं, आईबीपीएस में पूछा हुआ question, which of the following is an money market instrument. इसमें से ऐसा कौन सा इंस्ट्रूमेंट है जो मनी मार्केट का इंस्ट्रूमेंट है? आपको अगर मैं ऑप्शन दे दूं, मुझे बताओ, ट्रेजरी बिल ऑप्शन है, सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट है, कमर्शियल पेपर है, और एक ऑप्शन मैंने डाल दिया ऑल और एक ऑप्शन मैंने डाल दिया नन। बताओ आंसर क्या होगा? इसमें से ऐसी कौन सी कमिटी है, इसमें से ऐसा कौन सा इंस्ट्रूमेंट है जो मनी मार्केट का इंस्ट्रूमेंट है? तो याद रखना दोस्तों, हमारे देश में अगर हम बात करते हैं ट्रेजरी बिल की, हम अगर बात करते हैं बेटा सी डी की, हम बात करते हैं सी पी की, तो याद रखना तीनों ही मनी मार्केट का इंस्ट्रूमेंट है।
Treasury bill twenty five thousand से कम में इशू नहीं होता है। जो सीडी है याद रखिएगा एक लाख रुपए से कम में इशू नहीं होता है, जिसको bank जारी करती है, इसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जारी करती है और इसको हाईली रेटेड कंपनी जारी करती है। ठीक है, आंसर हमारे यहां पर है कमर्शियल पेपर। चलो आगे, आपको अगर मैं बोलूं तो दिख रहा होगा आप सभी लोगों को, चाहे मैं कॉल मनी के बारे में बोलूं, चाहे मैं नोटिस मनी के बारे में बोलूं, चाहे मैं टर्म मनी के बारे में बोलूं, ट्रेजरी बिल के बारे में बोलूं, कमर्शियल पेपर के बारे में बोलूं और सीडी के बारे में बोलूं, याद रखना ये बेटा बहुत ही वीवीआई है, इसको जरूर याद रखिएगा। बेसिकली आईबीपीएस और एसबीआई से क्वेश्चन बहुत बार पूछा है। अगला, the state of the education report, ध्यान से, the state of the education report for India two thousand nineteen children with disability was launch. Bharat के लिए शिक्षा रिपोर्ट राज्य दो हज़ार उन्नीस विकलांग बच्चों को लिए लॉन्च किया गया। यह क्वेश्चन बेटा पूछा गया है स्टेट bank ऑफ इंडिया में ऑलरेडी। तो इस रिपोर्ट को कौन लॉन्च करता है? तो याद रखना UNESCO, United Nation Education Scientific Child Organisation. अगर मैं बोलूं सॉरी कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन, तो अगर मैं इसके बारे में बोलूं तो पता होगा भाई ये भी यूनेस्को जो भी है वह फ्रांस की राजधानी बेटा पेरिस में है और इसके जो हेड हैं उनका नाम है एंड्रो, एंड्रो साहब, ऑड्री, ऑड्री साहब इसके क्या हैं, हेड है यूनाइटेड नेशन। और याद रखना United Nation Economic and Social Council का ही एक पार्ट है यूनेस्को। अगला, यह भी क्वेश्चन बेटा पूछा हुआ है, देखो स्टेट bank ऑफ इंडिया में आपको बताना है ऐसा कौन सा अकाउंट होता है, ऐसा कौन सा अकाउंट होता है, type of account in which the broker lend cash to an investor for purchasing stock और अदर फाइनेंशियल प्रोडक्ट। उस प्रकार का खाता जिसमें ब्रोकर किसी निवेशक को स्टॉक या अन्य वित्तीय उत्पाद खरीदने के लिए नगद उधार देता है, ऐसे अमाउंट को हम लोग क्या कहते हैं? मीन्स याद रखना, मान लो मैं एक ब्रोकर हूं और मुझे आपको आपका पैसा लगाना है, तो मैंने आपको उधार दिया, यानी आपका मैंने स्टॉक खरीद लिया, तो उसको कहते हैं याद रखना margin money. This is called margin account कहते हैं इसको।
Which type of fund is a diversified portfolio of stock that has capital appreciation? Which type of fund is a diversified portfolio of stock that has capital appreciation as primary goal with little or no dividend payout? किस प्रकार का फंड स्टॉक का एक विविध पोर्टफोलियो है जिसमें कम या कोई लाभांश भुगतान के साथ अपने प्राथमिक लक्ष्य के रूप में पूंजी की सराहना होती है? बड़ा यूनिक क्वेश्चन है, बहुत ही लंबा चौड़ा घुमा के पूछा गया, तभी तो आंसर भाई रिजर्व bank ऑफ इंडिया ने ये क्वेश्चन पूछा था ना। तो याद रखना इसको कहते हैं ग्रोथ फंड। मतलब हमने पैसा कहीं लगाया, हमने किसी पोर्टफोलियो में पैसा लगा दिया, अब वो पैसा सर्टेन टाइम के लिए हमने छोड़ दिया, पर्पस क्या होगा? उस फंड के ग्रोथ के लिए। That is called growth fund. हम सभी लोगों को पता है अगर आपको bank में किसी प्रकार की दिक्कत होती है, कोई ऐसी कंप्लेन है जो रिजॉल्व नहीं हो रहा, तो अब बैंकिंग ने स्टार्ट किया है एक लोकपाल। ठीक है, आप मुझे बताओ इंडिया में जो बैंकिंग लोकपाल है इसकी शुरुआत कब हुई थी? तो याद रखना इसका पर्पस था, अभी हाल ही में न्यूज में रहा, फॉर डिजिटल पेमेंट के लिए बैंकिंग लोकपाल की शुरुआत की गई। ठीक है, किसी प्रकार की कोई भी समस्या, तो मेरे आपसे कुछ क्वेश्चंस हैं, मुझे बताओ। सबसे पहला पॉइंट, कितने दिनों के भीतर अगर हमारी कंप्लेन रिजॉल्व नहीं हुई तो हम बैंकिंग लोकपाल में जा सकते हैं? दूसरा, जो पेनाल्टी मिलती है उस पेनाल्टी का नाम क्या है? तीसरा, कितने तक के अमाउंट की सुनवाई इसमें की जाती है? चौथा, इसको अपॉइंट कौन करता है? ठीक है, तो याद रखना इसके चार आंसर होंगे। अगर आपका bank में प्रॉब्लम रिजॉल्व नहीं हुआ और अगर तीस दिन हो गया तो याद रखना आप बैंकिंग लोकपाल में जा सकते हैं। दूसरा, अगर आपकी प्रॉब्लम बेटा क्रेडिट कार्ड की है, अगर आपकी प्रॉब्लम क्रेडिट कार्ड की है, उस केस में याद रखना ये वन लाख रुपीस तक का कंपनसेशन देता है, और नहीं तो याद रखना ट्वेंटी लाख रुपीस का कंपनसेशन बेटा ये देता है। ठीक है, इसमें जो पेनाल्टी मिलती है उसको बड़ा यूनिक नाम कहते हैं दोस्तों, इसको कहते हैं अवार्ड मिला। क्या मिला? अवार्ड मिला। और इसकी जो भी देखरेख है वो सारा करती है कौन? Reserve bank of India. अगर हम इसके बारे में थोड़ा सा चर्चा और भी डिटेल में जानें, तो दिख रहा होगा आपको सभी लोगों को, इस स्कीम की शुरुआत सबसे पहले जिसके अंतर्गत की जाती है उसको कहते हैं बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट उनचास, यानी कि याद रखना this is very important. Banking Lokpal के बारे में बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट उनचास थर्टी फाइव ए में कहा गया है। ये पहला नियम है। दूसरा याद रखना, इसकी शुरुआत नॉर्मली अगर मैं बोलूं हमारे देश में तो चौदह जून उन्नीस सौ पचानवे को हो चुकी है, लेकिन इसको दोबारा रीइंट्रोड्यूस किया गया दो हज़ार दो में कुछ अमेंडमेंट करने के बाद, और फाइनली इसको लागू कर दिया गया दो हज़ार छह में हमारे देश में। इसमें जो बैंकिंग लोकपाल होती है, याद रखना, इसमें जो बेटा बैंकिंग लोकपाल होती है ना, उसको अपॉइंट करता है कौन? आर बी आई। कौन करता है बेटा? R B I. Chief general manager of R B I and जो जनरल मैनेजर होते हैं आर बी आई के, वही इसमें अपॉइंट किए जाते हैं पूरी कंट्री में कहीं भी, ठीक है। अगर किसी प्रकार का कोई भी कष्ट है, if any type of deficiency occur in services by bank, customer may complain to the banking ombudsman within a year. यानी अगर आपकी कोई कंप्लेन है तो आप एक साल के अंदर अपनी कंप्लेन बैंकिंग लोकपाल में दर्ज करा सकते हैं। But it will be necessary, ये जरूरी है कि पता चला आपने कोर्ट में भी सुनवाई के लिए अप्लाई कर दिया और यहां भी, ऐसा नहीं। अगर कोर्ट में मैटर चला गया तब यहां लोकपाल में सुनवाई नहीं होती है। After knowing both the side of the banking ombudsman provide its decision, और डिसीजन is called award, जो हम लोगों ने पीछे पढ़ा। Maximum award amount rupees twenty lakhs rupees. याद रखना ये अमाउंट बेटा पहले कितना था, तो ये दस लाख रुपए था, अब कितना हो गया, ट्वेंटी लाख रुपीज हो गया, ठीक है। आ गया पहला क्वेश्चन बड़ा शानदार। आज मैं सारे क्वेश्चन वो करा रहा हूं जो कहीं ना कहीं याद रखना बेटा। I B P S, ठीक है, आर आर बी, ठीक है, एस बी आई, ठीक है, और आर बी आई में पहले कभी पूछे गए हैं। Which among the following are true regarding SWIFT?
Society for world wide interbank financial telecommunication एक कोड होता है, आठ से ग्यारह अंकों का ये कोड होता है, है ना। It stand for society for world wide interbank financial telecommunication, बिल्कुल सही है। ये कब बना था? ये बना था सेवेंटी थ्री में, ये भी सही है, यानी कि ए बी और सी तीनों सही है। यानी आंसर हमारा क्या होगा? आंसर हमारा होगा five number. Society for world wide interbank financial telecommunication. बस याद रखना, अगर ये ना हो तो आप अपनी इंफॉर्मेशन को फॉरेन में कहीं भी शेयर नहीं कर पाओगे। यानी कि एक ऐसा ये मैसेजिंग नेटवर्क है जो आपके इंफॉर्मेशन को फॉरेन बैंक्स में शेयर करता है, ये बैंकों के बीच में होता है, ठीक है। और ये कहाँ पर है तो याद रखना ये बेल्जियम में है और करीब दो सौ कंट्रीज में इसको यूटिलाइज किया जाता है। एग्जाम में या पता हो सकता है कि फुल फॉर्म पूछ दिया जाए, हो सकता है कि कोड पूछ दिया जाए, हो सकता है कि कब बना था ये पूछ दिया जाए, या हो सकता है कि कहाँ पर हेडक्वार्टर है ये पूछ दिया जाए, ठीक है। अगला, which organisation is developing a model blockchain platform in India? कौन सा संगठन भारत में एक मॉडल ब्लॉकचेन प्लेटफॉर्म विकसित कर रहा है? उसका नाम है institute for development and research in banking technology, यानी इसको शॉर्ट में कहते हैं I D R B T. याद रखना, एक समय एक ऐसा था जब ये आर बी आई की सब्सिडरी थी, बट ऐसा नहीं है। इसका काम बेसिकली है टेक्नोलॉजिकली स्ट्रॉन्ग करना बैंकिंग को, है ना। ये कब बना था? ये बना था नाइनटीन नाइंटी सिक्स में बन के तैयार हो गया था, और इसका जो हेडक्वार्टर है वो याद रखना हैदराबाद में है। और डॉक्टर ए एस रामाशास्त्री इसके वर्तमान में क्या है? हेड है। बैंकिंग टेक्नोलॉजी के माध्यम से बैंकिंग को आसान करना, यही इसका मेन फोकस है। अच्छा, अगर मैं पूछूं, मुझे बताओ जल्दी से चैट बॉक्स में कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के कितनी सब्सिडरी है, मुझे बताओ जल्दी से चैट बॉक्स में, आर बी आई के टोटल कितनी सब्सिडरी हैं? वेरी नाइस बेटा, वेरी नाइस। देखिए, सबसे पहले जो भी पैसा हम जमा करते हैं बैंकों में, जो भी पैसा हम जमा करते हैं बैंकों में, उस पे बैंकों को इंश्योरेंस देती है एक संस्था, जिस संस्था का नाम है deposit insurance credit guarantee corporation. याद रखना दोस्त, इस पे जो अमाउंट है हम लोग को जरूर याद रखना होगा। तो अमाउंट जो है वो है पांच लाख रुपए, यानी कि याद रखिएगा five lakh rupees per account per account per bank. Bank को ये देती है इंश्योरेंस। दूसरा हमारा क्या है, भारतीय रिजर्व bank नोट मुद्रण प्राइवेट लिमिटेड। अगर मैं बोलता हूं इसकी दो प्रेस है, एक मैसूर में और दूसरा है बेटी बेटा सालबोनी में। यानी हम कह सकते हैं यही वो कंपनी है जो हमारे इंडिया में करेंसी नोट को प्रिंट करती है। तीसरा है रेबिट, यानी कि जो भी इंफॉर्मेशन होती है सिक्योरिटी को लेकर, टेक्नोलॉजी को लेकर, तो रिजर्व bank ऑफ इंडिया और याद रखिएगा bank के बीच में एक प्लेटफॉर्म होता है, इस प्लेटफॉर्म को यही परफॉर्म करता है, इसका नाम है रेबिट। और चौथा, अगर किसी प्रकार का कोई भी नया इनोवेशन होना है, कोई नया सिस्टम आने वाला है बैंकिंग में, एज ए टेक्निकली बात की जा रही है, तो Indian financial technology and allied services को हम लोग कहते हैं इफ्तास, ये काम करता है। याद रखना, पहले नेशनल हाउसिंग bank भी आर बी आई का सब्सिडरी था, लेकिन अब उसके पूरे सौ प्रतिशत शेयर का मालिक कौन है? Government of India. The national disaster response force N D R F कहते हैं, observe is which date raising day on twenty third nineteen January को हम लोग मनाते हैं। राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल एन डी आर एफ ने उन्नीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस को अपना कौन से नंबर का स्थापना दिवस मनाया है? सोलह, बारह, उन्नीस या पंद्रह। तो याद रखना ये इसने अपना सोलहवीं स्थापना दिवस मनाई है। आगे चलते हैं। ऐसा कौन सा जू है, name the zoo which has recently been renamed by the Maharashtra government after Bala Sahab Thackeray. Bala Sahab Thackeray के नाम पर अभी हाल ही में किस चिड़िया का नाम, चिड़ियाघर का नाम महाराष्ट्र सरकार ने बदल दिया? तो याद रखना उसका नाम हमारा हो गया गोरेवाड़ा इंटरनेशनल जू, जो कि याद रखिएगा नागपुर में है। कहां पर है दोस्त? नागपुर में है। सिमलीपाल बड़ा ही आसान है, सिमलीपाल नेशनल पार्क आपको बताना है कौन से स्टेट में है। सिमलीपाल नेशनल पार्क कौन से राज्य में स्थित है? उड़ीसा, मिजोरम, पंजाब, कर्नाटका।
तो याद रखना जो सिमलीपाल है उड़ीसा में है, सिमलीपाल उड़ीसा में है। अच्छा मुझे बताओ जरा जल्दी से कि उड़ीसा में टोटल कितने नेशनल पार्क हैं, मुझे बताओ उड़ीसा में टोटल कितने नेशनल पार्क हैं। मैंने ऑलरेडी याद रखना फॉर्मूला से बेटा कराया हुआ है। उड़ीसा में बताओ मुझे टोटल कितने नेशनल पार्क हैं। तो मैंने बोला था ना भीतरकनिका अंदर से सिमरी हुई है, तो दो हैं, एक तो हमारा सिमलीपाल है याद रखना, और बेटा एक है याद रखना भीतरकनिका, भीतरकनिका। दो नेशनल पार्क बेटा कहां पर है? उड़ीसा में है, ठीक है। आगे, लाल बहादुर शास्त्री स्टेडियम कौन से राज्य में है? उत्तर प्रदेश, बिहार, वेस्ट बंगाल, तेलंगाना। तो याद रखना यह बेटा तेलंगाना में है। कहां पर है? तेलंगाना में है। The government of India has plan to enter into deal with which country to procure twenty one MiG twenty nine and twelve Sukhoi thirteen M K I fighter aircraft for the Indian Air Force. Bharat सरकार ने भारतीय वायुसेना के लिए इक्कीस मिग उनतीस और बारह सुखोई तीस एम के आई लड़ाकू विमान की खरीद किस देश के साथ करने की योजना बनाई है? Israel, United State of America, Russia या फ्रांस। तो याद रखना यह रसिया के साथ एम ओ यू किया गया है। आगे, विश्ववीर आहूजा जी न्यूज में थे बहुत ज़्यादा, अभी हाल ही में रीअपॉइंट हुए हैं किसी bank के M D and C E O of which bank. Vishwavir Ahuja को हाल में ही किस bank के एम डी और सी ई ओ के रूप में फिर से नियुक्त कर दिया गया है? उसका नाम है Ratnakar bank limited, R B I. ये वही आर बी आई bank है जिसने अभी हाल ही में रुपे रुपे कार्ड के साथ मिलके नियर बाय के लिए एग्रीमेंट किया है। Who will become the first woman fighter pilot to take part in Republic Day parade? गणतंत्र दिवस परेड में हिस्सा लेने वाली पहली महिला फाइटर पायलट कौन बनेगी?
सलीजा धामी जी, अवानी चतुर्वेदी जी, गुंजन सक्सेना जी या भावना कांत जी। तो याद रखना आंसर हमारा क्या होगा? भावना कांत। ऐसा कौन सा स्टेट है जिसने लॉन्च किया एक योजना घर घर रोजगार ते कारोबार, घर घर रोजगार ते कारोबार, घर घर रोजगार ते कारोबार मिशन की शुरुआत कौन से प्रदेश ने की है? जरा सुनने में ही लग रहा है ना, ते कारोबार कौन है, सुनने में लग रहा है कि या तो हरियाणा होगा या तो पंजाब होगा। आंसर क्या है? पंजाब है। अगला, in which state science city with total expenditure of rupees one eighty crore will be build at Tapesia. Tapesia में एक सौ चौरासी करोड़ रुपए के खर्च के साथ साइंस सिटी किस राज्य में बनाई गई है? तपेसिया में एक सौ चौरासी करोड़ रुपए के खर्च के साथ साइंस सिटी किस राज्य में बनाई गई है? तो याद रखना आसाम में बनाया गया है। आगे, अभी रिसेंटली आयुष मिनिस्ट्री जो है उसकी जिम्मेदारी किनके ऊपर रखी गई है? Additional charge. तो याद रखना जो हमारे स्पोर्ट्स मिनिस्टर हैं मिस्टर किरण रिजवी रिजिजू, उनको दी गई है। Ministry of education Pokhriyal ji हैं। अर्जुन मुंडा पता होगा ट्राइबल मिनिस्टर हैं। और जितेंद्र सिंह पता होगा आपको, नॉर्थ ईस्ट की तरफ पूरा ध्यान देते हैं। एक बहुत प्यारा सा टर्म आता है एन पी ए। एक एन पी ए किसी लोन पर या एडवांस पर कब कहलाता है? याद रखना नॉन एग्रीकल्चर की बात की जा रही है, तो याद रखना हमारे इंडिया में अगर मान लो हमने कोई भी E M I normal case में अगर हमने पेड नहीं की, अगर हमने पेड नहीं की, कब तक नहीं की? तो याद रखना बेटा अप टू नाइन्टी डे। कब तक बेटा? Up to ninety day. तो bank को लगा कि हमारा एसेट्स परफॉर्म नहीं करेगा, तो नाम दिया गया क्या? N P A. But अगर वह आदमी किसान है, अगर वह आदमी किसान है, उस केस में याद रखना फार्मर की बात कर रहा हूं, तब दो कंडीशन है।
दो क्रॉप सीजन तक अगर उसने नहीं दिया तब माना जाएगा क्या? N P A. Okay, तो ये आंसर हमारा क्या हो गया? वन नंबर, कोई भी इंटरेस्ट, कोई भी इंस्टॉलमेंट किसी भी प्रिंसिपल पर अगर ओवर ड्यू है मोर देन नाइन्टी डेज के केस में, तो आंसर हमारा क्या होगा? N P A. याद रखना इसका बेटा दूसरा नाम है बैड लोन। क्या नाम है बेटा इसका? Bad loan. The world economic situation and prospect, मुझे बताओ जरा जल्दी से इस रिपोर्ट को कौन पब्लिश करता है? World economic situation and prospects report किसके द्वारा प्रकाशित किया गया है? तो याद रखना इसको हमेशा यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन प्रस्तुत करता है। टोटल इसमें एक सौ तिरानवे मेंबर हैं। एंटोनियो साहब इसके वर्तमान में सेक्रेटरी जनरल हैं, गुटरेस साहब। न्यूयॉर्क में इसका हेड ऑफिस है, न्यूयॉर्क सिटी में। The foreign trade policy जो इंडिया में अनाउंस होता है, विदेश व्यापार नीति, याद रखना यह क्वेश्चन बेटा I B P S में पूछा गया है। तो आपको बताना है विदेश व्यापार नीति की घोषणा किसके द्वारा की जाती है? Ministry of commerce and industry, ministry of foreign, ministry of finance या मिनिस्ट्री ऑफ होम। तो याद रखना इसका आंसर हमारा होगा ministry of commerce and industry. As per the R B I guideline, दोस्तों समझना ध्यान से, ऐसा कौन सा डॉक्यूमेंट है जिसको वैलिड नहीं माना गया? तो याद रखना ये भी वैलिड है, ये भी वैलिड है, ये भी वैलिड है। अब आंसर आप ऑल मत मार देना, मैं पूछ रहा हूं कौन वैलिड नहीं है। आंसर हमारा क्या होगा? पांचवा is the right answer. ठीक है, ऐसा कौन सा सेंटेंस इसके रिगार्डिंग है जो ट्रू है रिगार्डिंग I F S C? यह क्वेश्चन बेटा देखो बड़ा मजेदार क्वेश्चन है, देखना गलती बहुत लोग करेंगे, गारंटी ओपन चैलेंज। देखना यह क्वेश्चन इतना आसान है, मैं पहले से बोल रहा हूं, तब भी देखना बहुत लोग गलत करेंगे, एकदम ओपन मेरा ये चैलेंज है, गारंटी। मैं हिंट भी दे दूं जरा, State Bank of India N zero one two three one five three. Hint दे दिया कि जो पहला फोर डिजिट होता है वो बताता है कि पैसा हमें कौन से bank में भेजना है। जो आखिरी छः डिजिट होता है वो बताता है कि पैसा हमको कौन से ब्रांच में भेजना है।
और जो पांचवा अंक होता है वो बताता है कि हमारे यहाँ पैसा क्लियरिंग कौन करती है, तो आंसर हमारा आर बी आई है। तो पहला भी गलत, दूसरा भी गलत, तीसरा भी गलत। आंसर हमारा क्या होगा? None of the above. Which among the following is the core method of stabilizing the market under market stabilization scheme? होता क्या है, हम सभी लोगों को पता है कि हमारे यहाँ एक मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी होती है जो कि रिजर्व bank ऑफ इंडिया की देखरेख में काम करती है। उसमें क्या होता है, यह हर दो महीनों पर एक पॉलिसी रिव्यू करते हैं जिसको हम लोग कहते हैं क्या, बायो मंथली पॉलिसी रिव्यू। क्या कहते हैं इसको? बायो मंथली पॉलिसी रिव्यू कहते हैं। ठीक है, तो उसमें क्या होता है, जैसे बहुत सारे टूल्स होते हैं, चाहे अगर मैं बात करूं रेपो रेट की, चाहे मैं बात करूं बेटा रिवर्स रेपो रेट की, मैं बात करूं कैश रिजर्व रेशियो, मैं बात करूं एस एल आर, मैं बेटा बात करूं एम एस एफ, है ना, साथ में अगर मैं बोलूं इसके बारे में एम एस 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 की बात करूं, उसका पर्पस बस एक है कि मार्केट में जो क्रेडिट कंट्रोल करना है, मार्केट में क्रेडिट को कंट्रोल करना है। ठीक है, तो याद रखना मार्केट में पैसा कंट्रोल करना है तो इशू करके हटाना है, खरीद करके डालना है, ओपन मार्केट ऑपरेशन के माध्यम से भी कंट्रोल करते हैं, यानी किसी भी माध्यम से हम मार्केट में पैसे के फ्लो को कंट्रोल करते हैं। So this is called market stabilization scheme, जो कि हमारे देश में दो हज़ार ग्यारह से लागू है। ओके, और ये एक तरह से याद रखना यह आर बी आई का इनडायरेक्ट इंस्ट्रूमेंट भी माना जाता है। यानी आंसर हमारा क्या हो गया, आंसर हमारा हो गया all of the above. Okay, अगला अक्सर न्यूज में हम लोग के पास आता है बेसल थ्री की गाइडलाइन। ठीक है, तो याद रखना बेसल थ्री में तीन नियम है। जो पहला नियम है बेटा वो बताता है कि आपको कितना कैपिटल एडुकेसी रेशियो रखना होता है। जो बेटा दूसरा है वो बताता है कैसे आप बिजनेस को सुपरवाइज करेंगे। और तीसरा जो होता है उसको कहते हैं याद रखना मार्केट डिसिप्लिन। यह तीन पिलर हैं जिनके नियम पर बेसल चल रहा है। अभी मैं अगर बोलूं वर्तमान में तो याद रखना अभी जो बेसल थ्री की गाइडलाइन है वो चल रही है, यानी कि अभी बेसल थ्री की गाइडलाइन चल रही है जो एक जनवरी से दो हज़ार तेरह से लागू है हमारे देश में और इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस तक सभी बैंकों को फॉलो करना है। कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो जो नाइन परसेंट है और अगर उसमें हम ऐड कर दें कैपिटल कंजर्वेशन बफर अढ़ाई परसेंट का एक्स्ट्रा, तो हो जाएगा कितना, इलेवन पॉइंट फाइव परसेंट। ठीक है, शायद इससे आसान क्वेश्चन तो हो, एकदम ईजिएस्ट क्वेश्चन है, ये गलती कोई नहीं करना। एस एल आर जो हम मेंटेन करते हैं वो क्या चीज़ का होता है, याद रखना यह क्वेश्चन लास्ट ईयर बेटा पूछा गया है, तो जरा समझना। आज के बाद डाउट ही नहीं होना चाहिए, ऐसा खत्म कर देते हैं हम। हम सभी लोगों को पता है कि बैंकों के पास net demand and time liability होती है, जिसका कुछ परसेंटेज सभी बैंकों को मेंटेन करना होता है। सभी बैंकों को बेटा याद रखना मेंटेन करना होता है। ठीक है, अब अगर मेंटेन करें सिर्फ कैश के फॉर्म में, जरा समझना, सिर्फ कैश के फॉर्म में, तो उसको कहते हैं कैश रिजर्व रेशियो। और या तो कैश के फॉर्म में, या तो गोल्ड के फॉर्म में, या सरकारी प्रतिभूति जैसे ट्रेजरी बिल हो गया, एन एस ई हो गया, तो उसको बेटा क्या कहते हैं, एस एल आर कहते हैं। हमारे देश में दो एक्ट बहुत फेमस है, एक है रिजर्व bank ऑफ इंडिया यानी कि R B I act nineteen thirty four, इसमें कहा गया है कैश रिजर्व रेशियो के लिए। और जो हमारे यहाँ एक दूसरा एक्ट है बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट उनचास, याद रखिएगा, उसमें कहा गया है एस एल आर के लिए। याद रखना, अगर मैं बात करता हूं सी आर आर की, तो याद रखना जो सी आर आर होता है नो मिनिमम या मैक्सिमम कोई लिमिट नहीं होती है, यानी कि अगर इकोनॉमी की नीड होगी तो यह ज़ीरो भी हो सकता है और यह सौ प्रतिशत भी हो सकता है। उसी प्रकार याद रखना जो एस एल आर होता है उसकी लिमिट है, जो मिनिमम लिमिट है वो तो भाई जीरो है, जितना कम कर लो, लेकिन जो याद रखना मैक्सिमम लिमिट है वो लिमिट है फोर्टी परसेंट। अब पूछ किस रहा है कि एस एल आर का किस फॉर्म में रखते होंगे, तो भाई देखो आंसर क्या हो गया हमारा, net demand and time liability, यानी कि हमारे देश के सारे bank अपने टोटल डिपॉजिट का कुछ परसेंटेज कैश के रूप में, गोल्ड के रूप में, सिक्योरिटीज के रूप में अपने पास मेंटेन करते हैं as per the R B I guideline, उसे हम कहते हैं स्टैच्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो। उम्मीद करता हूं कि अब शायद आज के बाद कभी भी एस एल आर को डाउट नहीं करेंगे आप लोग, जहां तक मुझे लगता है। अब तो भाई एस एल आर में दिक्कत नहीं होना चाहिए, अगर एस एल आर में दिक्कत होता है तो बहुत बड़ी विडंबना होगी भाई, ठीक है।
आगे, which of the following is the amount of the fund borrowed by government to meet the expenditure. यह क्वेश्चन देखो स्टेट bank ऑफ इंडिया nineteen ने पूछा था और यही क्वेश्चन याद रखना दो हज़ार बीस में एस बी आई क्लर्क ने पूछा। तो याद रखना जब भी कहीं बात हो सरकार के फंड्स की तो एक ही आंसर होगा जिसका नाम है राजकोषीय घाटा। ओके, अब मुझे जरा बताओ जल्दी से कि किसका किसका हेडक्वार्टर कहां पर है। मुझे बताओ जरा जल्दी से किसका किसका हेडक्वार्टर बेटा कहां पर है, बताओ मुझे चैट बॉक्स में, जितने लोग भी देख रहे हैं शेयर कर दो एक बार सभी लोगों को यार। मुझे बताओ जरा जल्दी से यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम का हेडक्वार्टर कहां पर है। मुझे बताओ जरा जल्दी से इंटरनेशनल सिविल एविएशन का हेडक्वार्टर कहां पर है। नाटो कहते हैं इसको, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहां पर है। वर्ल्ड कस्टम ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहां पर है। यूरोपियन यूनियन और ए डी बी। तो याद रखना जो आंसर है दोस्त, देखो ये दिख गया, केनिया नैरोबी में कौन है भाई? United Nation Environmental Programme Kenya Nairobi में है। याद रखना international civil aviation Canada Montreal में है। और बाकी देखो सारे ब्राजील बेल्जियम में है। बेल्जियम में ही याद रखना ब्रुसेल्स में नाटो है। कस्टम भी याद रखना बेल्जियम ब्रुसेल्स में ही है। यूरोपियन यूनियन भी बात कहें तो याद रखना बेल्जियम ब्रुसेल्स में है। बट ए डी बी कहाँ पर है? फिलीपींस की राजधानी मनीला में है, जिसमें टोटल अड़सठ मेंबर हैं। और यूरोपियन यूनियन की बात करें तो टोटल इसमें सत्ताईस मेंबर हैं। एशिया इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट bank बताओ आंसर। एन डी बी बताओ कहाँ पर है। South Association of Regional Cooperation बताओ कहाँ पर है। एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कोऑपरेशन और नहीं तो Association of South East Asian Nation. कितने मेंबर? दस मेंबर। कितने मेंबर? आठ मेंबर। कितने मेंबर? एक सौ तीन मेंबर। कितने मेंबर? सिर्फ पांच मेंबर। तो Beijing China, Shanghai China, Kathmandu Nepal, ये वाले याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा है एग्जाम में, ये पूरे ही बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
अब मुझे जरा सही सही बताना, आज सैटरडे था, कितना डेटा आपका रिवाइज हो गया? याद रखना बिना रिवीजन के कुछ भी नहीं होने वाला है। और जिनका भी एग्जाम है या जिनका अगला टारगेट है वो सारे मेंबर जुड़ जाना छब्बीस जनवरी को सवेरे सात बजे से मेरे साथ। My name is Rajeev Mahendra लेके आ रहा हूं धमाकेदार नॉन स्टॉप पांच फाइव our की क्लास होगी, ठीक है ना। अब कितने क्वेश्चन होंगे इसकी कोई गारंटी नहीं है, मन करेगा तो वो क्लास दस घंटा भी पढ़ा दूंगा। तो पूरा सपोर्ट चाहिए लोगों को, बताइए, सारा हम रिवाइज करेंगे क्योंकि सारे एग्जाम या तो जनवरी के लास्ट में है और या तो फरवरी के मिड में है। तो इस बार उससे बाहर तो कुछ नहीं होगा, मेरी गारंटी है दोस्त सभी लोगों को, ठीक है। तो भाई सभी लोगों का thank you to all of you. कुछ भी डाउट है बस इस ग्रुप में डाल दो जिसका नाम है राजीव महेंद्रा जी है, और उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आया होगा। जैसा भी फीडबैक है, जो भी आपको लगा है, जैसा कि सर ये मेरा टॉपिक वीक है, इस पे क्लास ले लीजिए, जो भी डाउट है, कुछ भी है आप मुझे बताइए यहां पर, जिसका नाम है मेरा टेलीग्राम चैनल। और याद रखना अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब जरूर करिए और साथ ही में बेल आइकन जरूर दबाइए, क्योंकि यही बताता है कि आपकी अगली क्लास कौन सी होने वाली है। ओके, उम्मीद करता हूं आपको सेशन समझ में आया होगा। तो संडे है कल, मंडे से लेकर सैटरडे मैंने जो जो क्लासेस ली उन सभी के पीडीएफ को डाउनलोड करिए, रिवाइज करिए और रेडी हो जाइए मंडे को एक नई एनर्जी के साथ। Okay, thank you, take care, bye bye, happy Sunday.